फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम ADANI POWER के शेयर के बारे में। आज आपको देखने को मिला फ्रेंड्स, ADANI POWER में काफ़ी दिनों के बाद एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिली और स्टॉक अपर सर्किट पे लॉक होता हुआ देखने को मिला। आज शेयर पाँच परसेंट का अपर सर्किट आपको लगाता हुआ देखने को मिला है और ये काफ़ी दिनों के बाद आपको ADANI POWER में होता हुआ देखने को मिला है। पर दोस्तों याद रखिएगा, खबरें चल रही है डीलिस्टिंग के ऊपर। और अब क्यों देखिए कंपनी डीलिस्ट करवाने चाह रही है अपने शेयर्स को, इसका एक बड़ा दोस्तों जो रीज़न है वो आउट हो चुका है। क्यों है वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को दोस्तों आप पूरा ज़रूर देखिएगा। और क्या यहाँ पे आपको वापस से अस्सी रुपये की तरफ जाता हुआ देखने को मिल सकता है, क्या यहाँ पे करना है आपको कल के लिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को दोस्तों आप पूरा ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। ऑल्सो फ्रेंड्स, आप चाहे तो हमारे यहाँ पे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, the Share Bazar को। कल एक नया वीडियो यहाँ पे आउट होने वाला है, एक इंटरेस्टिंग वीडियो रहेगा, किसी के पोर्टफोलियो के ऊपर दोस्तों बना रहा हूँ मैं वीडियो, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं उस वीडियो को भी कल। तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन की बेल को ज़रूर दोस्तों यहाँ पे प्रेस कर लीजिएगा। लास्ट वीडियो IRFC के ऊपर आया था, उससे पहले HFCL and Yes Bank के ऊपर दोस्तों यहाँ पे वीडियो बनाया था, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं इन सब वीडियोज़ को भी। चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, तो आप जाके चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से आज मार्केट में आपको आज कह सकते हैं ठीक ठाक तेज़ी देखने को मिली, ADANI POWER ने भी पार्टिसिपेशन दिखाया। 77.25 के आसपास की क्लोजिंग दी है, तीन रुपये पैंसठ पैसे आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है। पाँच परसेंट का देखिए यहाँ पे आपको सर्किट लगता हुआ देखने को मिला है, क्योंकि लिमिट इतनी ही है स्टॉक के अंदर जो आपको स्ट्रेट लाइन देखने को मिल रही है। इसका मतलब यही है कि स्टॉक के अंदर आज आपको अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला है। काफ़ी दिनों के बाद देखिए ADANI POWER ने आज ऐसा कारोबार करता हुआ देखने को मिला है। शुरुआत क्या होती है? शुरुआत दोस्तों हमेशा इसमें आपको यूनिक देखने को मिलती है। जो प्रीवियस क्लोज था 73.60 का, वहाँ से काफ़ी नीचे खुलता है सत्तर रुपये पैंतीस पैसे पे। लेकिन जिस तरह से आज दोस्तों देखने को मिला है, सत्तर रुपये के आसपास से आपको स्टॉक ने बाउंस बैक दिखाया है और 77.25 का दोस्तों यहाँ पे आपको जो अपर सर्किट है वो लगता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक के चार्ट के ऊपर और बात करेंगे आगे, लेकिन सबसे बड़ी बात, कंपनी क्यों डीलिस्ट होना चाहती है, इसके ऊपर दोस्तों एक अपडेट निकल के आया है। अपडेट इन द सेंस दोस्तों, क्यों दोस्तों कंपनी डीलिस्ट के बारे में सोच रही है, इसका एक सबसे बड़ा रीज़न आउट हुआ है, तो आपको पहले मैं वो दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, एक रिपोर्ट छपी है जिसमें दोस्तों ये बताया गया कि छः ऐसी कंपनीज जिनका जो फाइनेंशियल लेवरेज यानी जो डेट है उन कंपनीज के ऊपर बहुत ज़्यादा है। तो क्यों ऐसी कौन-कौन सी ऐसी कंपनीज है आपको यहाँ पे जो देखने को मिलती है जिनका फाइनेंशियल लेवरेज काफ़ी ज़्यादा है, ये आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों जिसमें नाम आता है वो ADANI POWER का नाम आ रहा है, और ADANI POWER के ऊपर कितनी लेवरेज है मैं आपको ये दिखा देता हूँ।
तो फ्रेंड्स ऐसी छः कंपनीज है, इसमें सबसे बड़ा नाम जो निकल के आया है वो ADANI POWER का निकल के आया है। अब क्या है देखिए इसमें, जो ADANI POWER का देखिए यहाँ पे जो फाइनेंशियल लेवरेज है वो काफ़ी ज़्यादा है। कंपनी के जो टोटल डेट है वो करीबन six fifty, six lakh fifty thousand two hundred sixty three million के आसपास रहती हुई देखने को मिली है। और जो कंपनी की जो नेटवर्थ है वो सिर्फ देखिए four thousand nine hundred seventy six million के आसपास रहती हुई देखने को मिल रही है। यानी जो कंपनी की डेट है वो कंपनी की नेटवर्थ से ज़्यादा आपको देखने को मिल रही है, जिसके कारण दोस्तों यहाँ पे ADANI POWER ने ऑप्ट किया, यानी अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज में सिर्फ एक ऐसी ADANI POWER है जिसके ऊपर इतनी ज़्यादा डेट है। और उन्होंने दोस्तों यहाँ पे कहा है कि वो हो सकता है कि यहाँ से आपको अपना जो डीलिस्टिंग है वो करवाती हुई देखने को मिल जाए। देखिए साफ साफ क्या लिखा हुआ है, ADANI POWER is the only Adani group stock that has opted for voluntary delisting. यानी कंपनी खुद अपनी इच्छा से यहाँ पे आपको डीलिस्ट करवाना चाह रही है इस शेयर को, because जितना डेट यहाँ पे दिख रहा है वो कंपनी को बहुत ज़्यादा मुश्किल में लाता हुआ देखने को मिल सकता है। और जिस तरह से कंपनी का बिजनेस भले आपको ग्रोथ हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन साथ साथ में कंपनी की जो डेट है वो लगातार यहाँ पे एक आपको इंक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है, जो अपने आप में दोस्तों एक नेगेटिव पॉइंट है। और यहाँ पे दोस्तों हो सकता है कि जिस तरह से कंपनी का lot of plan capital expenditure आगे रहेगा, इसके कारण यही रहेगा कि जो डेट है वो लगातार आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो इसलिए दोस्तों while ADANI POWER, Adani group led by the second richest man Gautam Adani is a contributor to nation building, it increasing debt seem to be beyond the comfort zone. यानी अगर आपने कोई कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा है तो उस कंपनी में किस तरह से यहाँ पे आपको आगे कारोबार होता हुआ देखने को मिलेगा, उसके कारण दो से दो से तीन चीज़ें पता कर जाते हैं कि दो से तीन चीज़ें क्या है। पहली ये कि कंपनी कैसा कर रही है, दूसरा ये कि कंपनी के ऊपर कितना डेट है। याद रखिएगा जो कंपनी डेट फ्री रहती है उसके अंदर चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं बढ़ने के, लेकिन जिस कंपनी में बहुत ज़्यादा डेट रहती है उसमें ये चांसेस रहते हैं कि वो कंपनी आपको गिरती हुई देखने को मिल जाए, यानी स्टॉक प्राइस डाउन जाता हुआ देखने को मिले। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको पता है क्या है, वो है वोडाफोन आइडिया। जिस तरह से वो गिरता हुआ देखने को मिला है, सिर्फ एक ही कारण है, डेट। डेट उनके ऊपर काफ़ी काफ़ी है। और ये अडानी ग्रुप में ADANI POWER भी एक ऐसी कंपनी है जिसके ऊपर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आपको डेट देखने को मिलता है, और इसके कारण हो सकता है कि यहाँ पे आपको ADANI POWER डीलिस्ट होता हुआ नजर आ जाए। और काफ़ी लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है, तो याद रखिएगा ये एक मेन रीज़न है जिसके कारण ADANI POWER आपको अगर आगे डीलिस्ट होता है तो इसका सबसे बड़ा रीज़न यही रहेगा कि कंपनी की डेट इतनी ज़्यादा हो रही है कि कंपनी आपको मार्केट में स्टेबल पोजीशन पर रहती हुई देखने को नहीं मिल पाएगी, जिसके कारण स्टॉक एक्सचेंज से ही आपको डीलिस्ट करवाती हुई देखने को मिल जाए। याद रखिएगा अभी भी कोई ऐसा ऑफिशियल आपको निकलता हुआ नज़र नहीं आएगा कि ऑफिशियल कंपनी की तरफ से भी कोई बयान निकल गया कि हाँ इस डेट पे हम डीलिस्ट करवाने वाले हैं। बयान पहले आए थे कि डीलिस्ट होगा, लेकिन अभी तक कोई डेट ऐसी अनाउंस नहीं हुई है। अब बात करते हैं दोस्तों कल के टारगेट के ऊपर।
तो फ्रेंड जिस तरह से आज ADANI POWER ने आपको अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला है, याद रखिएगा कल भी स्टॉक आपको गैप अप ओपनिंग देता हुआ नजर आएगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि क्या गैप अप सस्टेन कर पाएगा। अस्सी रुपये के पार निकलना मुझे लगता है कि इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी, भले वो डेट लीडन है लेकिन उससे कोई बड़ी बात नहीं है। वो देखिए पहले भी था, उसके बावजूद स्टॉक बढ़ा है। तो अस्सी रुपये के पार निकलता है कि नहीं निकलता है वो आपको कल जान आ, कल मालूम पड़ जाएगा। लेकिन मुझे लगता है कि अगर आपने यहाँ पे बाइंग कर रखी है पहले से ही तो अभी बेचने का देखिए सेंस नहीं बनता है। यहाँ से वापस से स्टॉक में हो सकता है कि बाउंस बैक की एक रैली आ जाए, शेयर आपको ऊपर आता हुआ नजर आ जाए, या फिर कोई बढ़िया खबर निकल के आ जाए कंपनी की तरफ से। क्योंकि याद रखिएगा बहुत सारे अनाउंसमेंट भी हो रहे हैं। ADANI POWER याद रखिएगा एक तरफ बिडिंग भी लगाती हुई नजर आ रही है, तो बहुत सारे देखिए यहाँ पे प्लस पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं। तो उसके लिए भी आप वेट एंड वॉच करके रखिए कि क्या होता है आगे हमको देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स याद रखिए कल के लिए मुझे लगता है कि अप ओपनिंग होगी और कल का टारगेट सेवेंटी नाइन रुपीज़ का होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप आपको अच्छा लगा होगा। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you friends for watching this video.